हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है विभांशु, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नई वीडियो में। दोस्तों अभी हमारे साथ harsh singh सर हैं। सर का सिलेक्शन UPPCS 2022 में DSP की पोस्ट पर थर्ड रैंक के साथ हुआ है। और आपको जानकारी के लिए बता दें, सर का अभी 2022 में आईएएस का interview दे, देकर सर आए हैं। तो आज के इस वीडियो में सर से ये भी जानने वाले हैं कि आप लोग UPPCS और खासकर UPSC की तैयारी साथ में कैसे कर सकते हैं, क्योंकि सर अभी तक मैनेज कर रहे थे दोनों की तैयारी साथ में। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हेलो सर, हमारे व्यूअर्स जो वीडियो देख रहे हैं हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई सर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर हम जानना चाहेंगे कि आपके एजुकेशनल बैकग्राउंड के बारे में कि क्या रहा अब तक का पढ़ाई आपका।
अ, मैंने स्कूलिंग और मेरा कॉलेज दोनों लखनऊ से ही रहा है और मेरा जो डिग्री है वो B L L B degree की है मैंने, तो एक तरीके से लीगल प्रोफेशन है मेरा।
तो PCS की तैयारी मतलब सिविल सर्विसेज में आपका कब आना हुआ, कि क्या मोटिवेशन रहा कि आप इस तैयारी में आए?
जी, दरअसल मेरे फादर भी एक सिविल सर्वेंट है, PCS ऑफिसर है वो एक, तो उन्हीं को देखते हुए हमेशा से एक तरीके से वो मेरे रोल मॉडल बने, तो उन्हीं से इंस्पिरेशन लेके मैंने सोचा कि कॉलेज के बाद भी इसी एग्ज़ाम को देना चाहिए।
तो अभी तक आपने UPSC और UPPCS के कितने अटेम्प्ट्स दिए हैं?
अ, सर ये मेरा दूसरा अटेम्प्ट होगा दोनों का।
दोनों का।
जी।
और मीडियम क्या रहा सर तैयारी?
इंग्लिश, इंग्लिश रहा है।
इंग्लिश मीडियम। तो कहीं पर आपने शुरुआत में तैयारी के लिए गाइडेंस वगैरह या फिर कोचिंग वगैरह ली थी या किस तरीके से?
अ, जी, मैंने एक तरीके से कोविड का दौर था, तो जो भी गाइडेंस ली थी या जो भी था तो ऑनलाइन ही करा था। एक दो कोचिंग इंस्टीट्यूशन से मैं जुड़ा था, जैसे राव आईएएस किया था मैंने, इनसाइट्स आईएएस को फॉलो किया है, तो इन दोनों से मेरा मेजर अफिलिएशन रहा है, लेकिन कहीं बाहर जाके नहीं, मैंने पूरी तैयारी लखनऊ से ही करी।
तो सर आप UPSC और PCS की तैयारी साथ में करते थे, तो दोनों में पैरेलल आप किस तरीके से कोऑर्डिनेट करते थे कि पैरेलल दोनों साथ में एग्जाम्स देने हैं, क्योंकि लगभग डेट भी सेम होती है, चाहे प्री की बात करें या फिर मेंस की बात करें, यहाँ तक कि interview भी लगभग साथ ही में रहता है, तो किस तरीके से मैनेज करते थे आप?
जी। हम्म। जैसे मैं ये रख लेता था कि दिन में मान लीजिए दो स्लॉट अगर मैं UPSC को दे रहा हूँ तो दो स्लॉट मैं PCS को भी देता था, ताकि बराबर उससे चले पढ़ाई के दो स्लॉट भाई।
तो स्लॉट,
क्या स्लॉट जैसे मान लीजिए सुबह एक सात से दस का स्लॉट है, एक ग्यारह से दो का स्लॉट है, एक चार से छः का स्लॉट है, एक फिर से सात से दस का स्लॉट है रात में।
अच्छा, मतलब स्लॉट किस तरीके से बांटते थे आप?
तो उसमें से कोशिश करता था कि कम से कम एक स्लॉट तो PCS को दो ही दूँ, नहीं तो दो, मैं नॉर्मली दो रखता था, लेकिन कभी-कभी लगता था कि नहीं UPSC में ये बचा रह गया, वो बचा रह गया है, तो इसलिए कभी-कभी एक दो एक दो का वो स्लॉट रहता था।
तो मतलब कभी-कभी डिस्टर्ब नहीं होता था कि PCS वाला ज़्यादा हो रहा है, UPSC वाला कम हो रहा है, या फिर UPSC का कभी ज़्यादा पढ़ाई हो रहा है, PCS का थोड़ा बहुत कुछ छूट रहा है?
नहीं नहीं, रोज़ मैं कोशिश करता था कि दोनों को साथ लेके चलूँ, लेकिन कभी-कभी ऐसे भी दिन रहे हैं जब UPSC का सिलेबस थोड़ा सा ज़्यादा हो गया तो उसको, उसको स्पेसिफिकली कवर किया, वरना ज़्यादातर मैंने साथ में ही किया है।
और ख़ासकर प्री की स्ट्रेटजी की बात करें तो आपने किस तरीके से की थी, क्योंकि दोनों तैयारी साथ में आप कर रहे थे, तो क्या अलग-अलग दोनों की प्री की रणनीति थी या फिर सेम ही कंडीशन थी दोनों?
जी। जी, जी। जी, दोनों के प्रीलिम्स काफ़ी अलग है। जैसे अगर आप UPSC के प्रीलिम्स को देखें तो उसमें सवाल थोड़े से एनालिटिकल टाइप के आते हैं, आपको हर सवाल पे कम से कम एक दो मिनट दे के सोचना पड़ता है कि कैसा जवाब होगा।
बिल्कुल, टाइम लगता है।
लेकिन अगर आप PCS के सवाल देखें तो वो फैक्चुअल क्वेश्चन रहते हैं, जिनमें आपको या तो आता है या तो नहीं आता है।
नहीं आता, छोटे-छोटे।
तो दोनों के सवालों में काफ़ी फ़र्क था, तो इसलिए तैयारी का जो प्रोसेस रहेगा उसमें भी थोड़ा सा डिफरेंस आया। एक तो ये रहा कि मैंने यूपी के लिए स्पेसिफिकली अलग टाइप के करंट अफेयर्स फॉलो किए, मंथली मैगजीन फॉलो की थी मैंने ग्रेड अप की for UP specific current affairs. उसके अलावा घटना चक्र प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का जो कंपाइलेशन है फॉर PCS फॉलो किया था। इसके अलावा बाकी जो जो मैंने प्रिपरेशन करी थी वो जो स्टैंडर्ड किताबें थी जो UPSC की होती हैं कि मान लीजिए स्पेक्ट्रम हो गई, लक्ष्मीकांत हो गई, नितिन सिंघानिया सर की बुक हो गई, यही सब बुक्स को फॉलो किया था।
तो क्या सर जो आप करंट अफेयर पढ़ते थे वो वही मैगजीन वगैरह पढ़ते थे या फिर इसके अलावा न्यूज़पेपर हो गया या फिर डेली करंट अफेयर की वीडियोज़ वगैरह आती हैं कंपाइलेशन, वो सब चीज़ें?
न्यूज़पेपर जी मैंने रोज़ पढ़ा है। मैं द हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ता था तो उससे मैंने फॉलो किया है, लेकिन मैंने एक न्यूज़पेपर को न्यूज़पेपर का ही दर्जा दिया है। न्यूज़पेपर एक तरीके से एग्ज़ाम का सोर्स कभी नहीं रहा है मेरे लिए, क्योंकि हिंदू तो इस हिसाब से बना नहीं रहा है पेपर की UPSC में ये सवाल आ सकता है। तो पेपर को पढ़ना इसलिए ज़रूरी है ताकि आप कम से कम टच में रहें जो आपके आसपास हो रहा है। आप तैयारी में इतने ना घुस जाएँ कि आपको आसपास की दुनिया का कोई ख्याल ना रहे। लेकिन अगर आप डेली न्यूज़ की बात करेंगे तो मैंने कोई अलग से डेली न्यूज़ फॉलो नहीं करी है। मैं ईयरली करंट अफेयर्स पढ़ता था UPSC के लिए, लेकिन PCS के लिए वही जो मंथली मैगजीन बताई मैंने वो किया है मैंने।
तो जब आप द हिंदू पढ़ते थे तो उसका नोट्स वगैरह कहीं नोट करते थे या फिर बस वैसे नॉर्मल खबरों से रूबरू होते थे?
जी। वही जैसे मैंने कहा ना, मैंने उसको एग्ज़ाम का सोर्स नहीं ट्रीट किया। मैंने कोई नोट्स नहीं बनाए हैं उसके न्यूज़पेपर के, या डेली नोट्स कोई कभी नहीं बनाए हैं। पेपर को पेपर की तरह पढ़ा है। और जब जब कोचिंग इंस्टीट्यूशंस आपकी इतनी मदद कर ही रही हैं, जब वो आपको ईयरली मंथली हर टाइप का करंट अफेयर कंपाइल करके दे ही रही है, तो आपको स्वयं के नोट्स बनाने की इतना ज़रूरत नहीं है। उनके नोट्स में अपने नोट्स बना लीजिए, लेकिन पेपर से नोट्स बनाने का जो आइडिया है, क्योंकि वो साल के अंत में आपके पास ऑलरेडी इतना बड़ा करंट अफेयर्स का मॉड्यूल आ जाएगा जो आपके खुद के नोट्स होंगे, जिनको आप पढ़ नहीं पाएंगे दोबारा, क्योंकि रिविजन तो ज़रूरी है ना।
सर कई बार छात्रों को क्या होता है कि मान लीजिए डेली न्यूज़पेपर या फिर डेली चीज़ें नहीं फॉलो कर पा रहे हैं, तो क्या होता है जब वो मंथली करने बैठते हैं, अ, मान लीजिए कोई बुक्स आती है मंथली की कंपाइलेशन या फिर ईयरली पढ़ने जाते हैं तो बहुत ज़्यादा करंट अफेयर एक साथ पढ़ना पड़ता है उनको, तो वो वहाँ पर कंफ्यूज रहते हैं क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, क्या इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हम्म। हाँ। जी।
तो इस पर आपने मतलब किस तरीके से इसकी रणनीति फॉलो की थी?
जैसे अगर आप डेली करंट अफेयर्स फॉलो करें तो डेली करंट अफेयर्स में जनरली सात आठ टॉपिक्स कवर्ड रहते हैं और तो मैं डेली को तो इतना वो नहीं, उसमें डेली करंट अफेयर्स बहुत छोटे होते हैं, लेकिन अगर आप रोज़ का डेली कंपाइलेशन को कंपेयर करें उसके मंथली कंपाइलेशन से, तो मंथली कंपाइलेशन ज़्यादा कंसाइज है।
जी जी।
मंथली कंपाइलेशन में उन्होंने सिर्फ वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रखे हैं जो उनको लगता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी हैं। और अगर आप सारे मंथलीज को कंपेयर करें ईयरली से, तो ईयरली कंपाइलेशन में उन्होंने सारे इंपॉर्टेंट को कवर किया हुआ है। तो मुझे लगता है सारे ईयरली कंपाइलेशन, जैसे आजकल तो मंथली मैगजीन और ईयरली मैगजीन दोनों ही सौ पन्ने की हैं, तो इतना कोई खास डिफरेंस है नहीं उसमें कि जो लोगों को लग रहा है कि ये भी कवर करना चाहिए वो भी कवर करना चाहिए।
जी जी जी।
इसलिए मेरा मानना है कि आप पेपर पढ़ते रहिए, पेपर पढ़िए और साथ में जैसा आपकी मर्जी, अगर आप मंथली में कंफर्टेबल हैं तो मंथली करिए, ईयरली करना चाहें तो ईयरली करिए।
और यहाँ पर जो सी सेट का दूसरा पेपर होता है और दोनों में भी सी सेट होता है, थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, तो आपने दोनों की तैयारी के बारे में बताइए कि आपने UPSC और PCS के लिए अलग-अलग सी सेट की तैयारी किस तरीके से की थी?
जी। हम्म। जी, दोनों की तैयारी का मैं एक ही तरीका बताऊंगा। मैंने क्या किया था कि मैंने मान लीजिए पिछले सात आठ साल के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे, UPSC के भी और PCS के भी, उनके क्वेश्चन पेपर्स को निकाला और उनको एक टाइम बाउंड मैनर में सॉल्व करने की कोशिश करी, और सारे ही पेपर में मेरा सी सैट क्लियर हो रहा था। तो मुझे नहीं लगा कि मुझे कि किसी अलग से किसी चीज़ पे फोकस करना चाहिए। लेकिन अगर किसी कारणवश आपका सी सैट में कोई दिक्कत आ रही है तो आप एक तरीके से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करके देखिए कि कौन से वो एरियाज़ हैं जहाँ पे आपके ज़्यादातर सवाल गलत हो रहा है। वो मैथ्स है या इंग्लिश है, लॉजिकल है, फिर उससे स्पेसिफिक अगर आप लेके पढ़ेंगे तो शायद आपको ज़्यादा बेनिफिट हो।
तो सर यूपी स्पेशल की बात करें जो कि PCS में काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं प्रीलिम्स के एग्जाम में, तो आपने उसकी तैयारी कहाँ से की थी, क्या सोर्स रखा था?
यूपी स्पेशल के लिए वही जैसे अगर प्रीलिम्स की बात करें तो करंट अफेयर्स और घटना चक्र, अगर मेंस की बात करें तो घटना चक्र मेंस के भी कंपाइलेशन निकालता है G S one two three four के लिए, तो मैंने वो रेफर किया था।
तो अब यहाँ पर हम मेंस की बात करते हैं, अलग-अलग दोनों का आप बताइए कि आप दोनों कैसे मैनेज करते थे मेंस के लिए, कि मतलब आप थोड़ा ये भी बता दीजिएगा कि क्या मतलब क्वेश्चंस हमारे जो होते हैं वो दोनों में किस तरीके अलग-अलग पूछे जाते हैं, उनका लिखने का स्टाइल किस तरीके होना चाहिए?
हम्म। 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 लिखने का स्टाइल तो देखिए मेरा दोनों में सेम ही रहा है, तो उस पर तो मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा कि पहले मैंने इंट्रोडक्शन लिखा है, फिर main address of the question को एक हेडिंग में डाल दिया जिसमें भी पूछा गया है, फिर उस पर थोड़ा एंड में थोड़ा एक वे फॉरवर्ड लिख दिया और उसके बाद एक कंक्लूजन लिख दिया, ताकि एक आपका आंसर एक स्ट्रक्चर में लगे।
स्ट्रक्चर में।
तो ये बेसिक स्ट्रक्चर मैंने दोनों में फॉलो किया है। लेकिन जहाँ तक तैयारी की बात है कि किसमें क्या पढ़ा है, किस तरीके से पढ़ा है, तो वही जैसे मैंने बताया कि मैंने दिन को भाग में बांट लिया था, तो मैंने पूरा समय UPSC को भी दिया और PCS को भी दिया, अलग अलग जो जो टॉपिक्स मुझे लगे कि कवर करने हैं। लेकिन मोटी मोटा ये है कि जो PCS का सिलेबस है और जो UPSC का मेंस का सिलेबस है वो काफ़ी ओवरलैपिंग है, काफ़ी तरह से वो सेम है। बस PCS में कुछ ही टॉपिक्स ऐसे हैं जो एक्स्ट्रा आ जाते हैं, तो उन टॉपिक्स को बस अलग से पढ़ना रहता है, बाकी तो आपके सोर्सेज सेम ही रहेंगे।
और जो यहाँ पर हिंदी का पेपर होता है या फिर एसे का पेपर होता है, इसके लिए आपने क्या खास रणनीति अपनाई थी?
अ, हिंदी के पेपर के लिए मैंने पांडे सर की बुक को रेफ़र किया था। तो अ, मेरा इंग्लिश मीडियम बैकग्राउंड था तो मुझे थोड़ी सी दिक्कत हुई थी उसमें, तो मैंने पहले से ही प्रैक्टिस करना चालू कर दिया था कि प्रॉपर हिंदी डिक्टेशन और राइटिंग कैसी रहे, तो उससे मुझे काफ़ी मदद मिली अगर मैंने थोड़ा सा पहले से ही प्री प्लान कर लिया कि कैसे आंसर लिखने हैं। और ऐसे के लिए मैंने कोट्स का इस्तेमाल किया, कुछ शॉर्ट स्टोरीज़ का इस्तेमाल किया। जैसे मैंने एक स्टैंडर्ड इंट्रोडक्शन ये रखा कि कोई स्टोरी से स्टार्ट किया, जो भी टॉपिक दिया कोई एक स्टोरी उस टॉपिक से रिलेटेड हो उससे वो स्टार्ट किया और फिर उसको आगे कंटिन्यू किया और बीच बीच में कहीं कहीं कोट्स डाल दिए।
सर हम UPSC और PCS के तीनों स्टेजेस की बात करते हैं, जैसे कि प्री, मेंस और interview, तो आपको तीनों स्टेजेस पे दोनों के सेम आपको पैटर्न लगते हैं या फिर थोड़ा बहुत भी डिफरेंस है, किसका कठिन लगता है, किसका थोड़ा सरल लगता है, किसमें?
हाँ। हम्म। मुझे यूपी PCS का प्रीलिम्स ज़्यादा कठिन लगता है UPSC के प्रीलिम्स से, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फैक्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो वो मुझे एक दिक्कत लगी। अ, अगर आप मेंस की बात करें तो UPSC का मेंस ज़्यादा कठिन होगा। और interview के <laughs> जहाँ तक बात करें तो मुझे लग रहा है interview तो दोनों का ही बराबर है। तो आप ये तो आपकी बोलने की क्षमता पे है कि आप सवालों को कैसे ले रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
वहाँ दोनों जगह फैक्चुअली पूछा जाता है और एनालिटिकली भी पूछा जाता है।
तो आप जब तैयारी कर रहे थे तो कभी आपके मन में ऐसा नहीं लगा कि तैयारी में आके गलती कर दी या फिर कभी डिमोटिवेट हो गए, तो आप डिमोटिवेशन के समय आप किस तरीके से अपने आप को मोटिवेट फील करते थे?
जी। जी, I think demotivation तो एक ऐसा चीज़ है जो हर एस्पिरेंट की ज़िंदगी में आएगा ही आएगा प्रिपरेशन के दौरान। तो उसके लिए मेरा तो ये मानना है कि आप खुद को अच्छे बेहतर समझें और देख लें कि अगर कभी-कभी ऐसा हो रहा है कि आप दुखी हो जा रहे हैं या आपको बुरा फील हो रहा है, तो उसके लिए आप कुछ ज़रूर करें, अपने माइंड को फ्रेश ज़रूर करें ताकि अगले हफ्ते के लिए आप ज़्यादा प्रोडक्टिव निकलें। आप अपने दोस्तों से बात करें, अपने घर वालों से बात करें, कभी-कभी मन करे तो पिक्चर भी देख लें, क्योंकि एक पिक्चर देख लेने से आपका सिलेक्शन नहीं रुक जाएगा। इस बात को, इस भ्रम को अपने मन से निकाल दीजिए कि आपको पूरी दुनिया से कटना पड़ेगा तभी आप I S P C S बन पाएंगे।
और सोशल मीडिया आप किस तरीके से यूज करते थे इस समय?
जी, सोशल मीडिया पे मैं नहीं था, सोशल मीडिया मैंने हटा दिया था। वही मैं बता रहा कि कुछ, कुछ ही क्लोज जो दोस्त थे उन्हीं से मेरी बातचीत चलती रहती थी और ऐसे कोई मैसेज वाली बातचीत नहीं, फ़ोन ही जब आ जाता था तो फ़ोन पे ही बातचीत करता था।
तो हमारे साथ जो छात्र जुड़े हुए हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए आपका कोई सजेशन या सुझाव रहेगा सर?
अ, मेरे हिसाब से आप अगर जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए PCS की हो या UPSC की हो, तो आपको सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का बहुत गहरा अध्ययन करना चाहिए। मुझे मालूम है कि ये चीज़ लगभग हर दूसरा आदमी बोलता है, लेकिन मेरा यकीन मानिए सबसे ज़रूरी चीज़ यही है। अगर आपने ये चीज़ समझ ली तो आपका सिलेक्शन निश्चित है।
Okay sir, thank you so much sir, आपने अपना बहुत ही कीमती समय दिया और भविष्य की आपको बहुत सारी शुभकामनाएं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
तो दोस्तों आप लोग को आज का वीडियो कैसा लगा आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बताना। यदि वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिएगा। यदि आप लोग का कोई सजेशन या सुझाव होता है या फिर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो वो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।